Hello everyone, my name is Priyanka and today we are going to learn about eight wonders of the world. Eight wonders, but अभी तक तो हमने सिर्फ सात वंडर्स के बारे में पढ़ा था, ये आठवां कहाँ से आ गया? यस yes, आ गया। रिसेंटली अभी प्रीवियस ईयर ही 2023 में वो ऐड हुआ है और वो कौन सा है वो आगे आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए हम सारे वंडर्स को डिटेल में स्टडी करते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो है आपका वो है the Great Wall of China. ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये है Great Wall of China. And जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है उसको काफ़ी सेंचुरीज पहले चाइना के एम्परर्स ने अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया था। एंड इसकी जो टोटल लेंथ है वो है 21,196.18 किलोमीटर अप्रॉक्स। ये अराउंड 220 बीसीई पहले बनी थी। यहाँ पर बीसीई की जो फुल फॉर्म है वो है बिफोर कॉमन एरा और इसको बनाने वाले थे किन she Huang जो कि फर्स्ट एम्परर बोले जाते हैं यूनाइटेड चाइना के। इसको पूरा कंस्ट्रक्ट होने में करीब 2000 साल लगे। तो ये आपकी जो है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है। Now move to the next wonder, the Colosseum, Rome, Italy. ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये द कोलोजियम है एंड इसकी मेजरमेंट की बात करें तो 189 मीटर्स लॉन्ग है, 150 मीटर्स वाइड है और 50 मीटर्स इसकी हाइट है। ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट एम्पी थिएटर भी बोला जाता है। अब यहाँ पर एक वर्ड सामने आता है एम्पी थिएटर। ये एम्पी थिएटर क्या होता है, चलिए बताती हूँ। एम्पी थिएटर एक ऐसा मॉन्यूमेंट, ऐसी बिल्डिंग होती है जो सर्कुलर होती है और इसकी कोई रूफ या फिर छत नहीं होती। इसमें आपका जैसे स्टेडियम जैसा होता है उसी तरीके का होता है, बट स्टेयर्स नहीं होती। सिटिंग अरेंजमेंट बहुत ज़्यादा होता है इसके अंदर, बैठने के लिए बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है। इसको जो बनाने वाले हैं, इसका कंस्ट्रक्शन शुरू किया था द एम्परर वेस्पेसियन ने। ये जो एम्परर वेस्पेसियन थे इन्होंने इस कोलोजियम को एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए बनाया और ग्लैडिएटर फाइट्स के लिए बनाया। ग्लैडिएटर फाइट्स मतलब योद्धा या वो लोग जो आपस में अपनी जान की बाजी लगाने के, के लड़ते हैं लोगों को एंटरटेन करने के लिए। तो ये है the Rome sorry the Colosseum जो रोम इटली में है। Now move to the next wonder, Christ the Redeemer, Brazil. तो ये जो क्राइस्ट द रिडीमर है, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं और आप सब पहचान भी गए होंगे ये किसका स्टैचू है। ये जो स्टैचू है वो जीसस क्राइस्ट का है। इसके अंदर वो अपनी बाहें यानी आर्म्स फैला के आपको दिख रहे हैं और ये सिंबलाइज करते हैं वेलकम और पीस को। क्राइस्ट द रिडीमर एक स्टैचू है जो कि कॉर्कोवाडो माउंटेन जो कि आपकी रियो द जेनेरियो ब्राजील में है, वहां पर सिचुएटेड है। और स्टैचू की अप्रॉक्स हाइट है 30 मीटर्स या फिर 98 फीट। ओके, सो ये है आपकी द क्राइस्ट द रिडीमर जो ब्राजील में है। Now move to the next wonder.
Machu Picchu, Peru. Machu Picchu जो है वो फिफ्टींथ सेंचुरी में बनाया गया एक सिटाडेल है, जो कि इनका एम्परर पचाकुटी ने स्टार्ट किया था इसको। ये एक टाउन भी बोल सकते हो आप, एक छुपा हुआ टाउन या फिर एक स्ट्रक्चर है और ये आपका पेरू में है। और ऐसा बिलीव है, ऐसा माना जाता है कि इसका कंस्ट्रक्शन, इसको बनने में अप्रॉक्स हंड्रेड ईयर्स लगे। तो ये है आपका माचू पिचू जो पेरू में है। नेक्स्ट है आपका चिचेन इत्जा, मेक्सिको। ये जो चिचेन इत्जा है आप इमेज में देख रहे हो, चिचेन इत्जा एक आर्कियोलॉजिकल साइट है जो युकाटन शहर मेक्सिको में है। इसकी हिस्ट्री बहुत रिच मानी गई है और एक पिलग्रिम साइट माना गया है जो कि माया सिविलाइजेशन के टाइम की है, करीबन एक हज़ार साल पहले की। यहाँ पर चिचेन इत्जा का मतलब है mouth at the well of Itza और इत्जा का मतलब है वाटर मैजिशियंस। तो ये आपका नेक्स्ट वंडर है चिचेन इत्जा, मेक्सिको। नेक्स्ट आता है आपका पेट्रा जो जॉर्डन में है। ये एक रॉक कट आर्किटेक्चर है जिसको कभी-कभार लोग रोज सिटी भी बोल देते हैं। छुपा हुआ शहर माना गया था। एंड रोज सिटी इसको इसलिए बोला गया है क्योंकि इसके जो स्टोन है वो पिंकिश कलर के हैं, इसलिए इसको रोज सिटी भी बोलते हैं। पेट्रा जो है वो कैपिटल रही है नबेटियन किंगडम की करीबन 300 बीसी साल पहले। एंड पेट्रा जो है वो एक तरीके से ट्रेडिंग पॉइंट माना गया है आपका नबेटियन लोगों का और फॉरेन ट्रेडर्स का। तो ये है आपका पेट्रा जो जॉर्डन में है। Now move to the next wonder. अब आती है बारी हमारे भारत यानी हमारा ताजमहल जो भारत देश में है उसकी। ताजमहल एक आइवरी वाइट मार्बल मोसोलियम है या फिर आप टॉम के बोल सकते हो जो यमुना नदी के किनारे आगरा शहर में है। और इसको बनाया फिफ्थ मुगल एम्परर शाहजहां ने था और इसका कंस्ट्रक्शन 1631 में स्टार्ट हुआ और शाहजहां ने इसको बनाया अपनी थर्ड वाइफ मुमताज की याद में। एंड ये शाहजहां का खुद का भी एक टॉम माना गया है, उनकी वाइफ के साथ में उनका भी मकबरा है। ये है हमारा ताजमहल। नाउ अब बारी आती है आपके एट वंडर की, जो कि अब हम आगे सीखेंगे कि कौन सा वो एट वंडर है जो अभी रिसेंटली प्रीवियस ईयर में 2023 में इंक्लूड हुआ है इस पूरी लिस्ट में। तो वो है अंकोर वाट जो कंबोडिया में है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये अंकोर वाट है एंड ये एक हिंदू बुद्धिस्ट टेंपल है जो कि कंबोडिया में है और इसका टोटल जो एरिया बोला गया है वो 162.6 हेक्टेयर में फैला हुआ है। ये एक हिंदू बुद्धिस्ट टेंपल इसलिए बोला गया है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये हिंदू टेंपल रहा होगा, फिर उसके बाद इसको बुद्धिस्ट टेंपल में चेंज कर दिया। ये इसको बनाने वाले खमीर सिंह सूर्यवर्मन सेकंड जो कि चोला डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, जो तमिलनाडु की है इंडिया में।
वहाँ की उनके द्वारा बनाई गई एक मॉन्यूमेंट आप बोल सकते हैं। और ये जो स्ट्रक्चर है, आपका जो मॉन्यूमेंट है, उसी को eighth wonder of the world बोला गया है, जो 2023 में इंक्लूड किया है। सो आई होप आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा और इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। ऐसी और जानकारी के लिए, ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे पेज को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.